अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मेरे दोस्तों, आज एक नए वीलॉग के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। अभी मैं उस तारीख़ी मकाम पर खड़ा हुआ हूँ जिसकी मैं अभी इंशाअल्लाह ताला आपको हिस्ट्री बताऊँगा। तो ये उस बोर्ड पे हम लोग खड़े हुए हैं, मेरे साथ हाफिज़ अब्दुल गफ़्फ़ार मौजूद है। ये रोड जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये नादरन बाईपास रोड है और ये सामने लक्की नज़र आ रही है। लक्की से ये रास्ता जो जा बलूचिस्तान की तरफ जा रहा है और ये नादरन बाईपास ये अंदरून सिंध की तरफ ये रास्ता जा रहा है। कराची से जो नादरन बाईपास है ये उस पर ये तारीख़ी मकाम मौजूद है। मैं आगे जाके इंशाअल्लाह ताला उस तारीख़ी मकाम पर पहुंच के आपको बकाया तफसील बताता हूँ। हम लोग अभी उसी तारीख़ी मकाम की तरफ जा रहे हैं। तो ये हम लोग बाइक पे हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये बोर्ड का तीर का निशान दिया हुआ है उसकी तरफ, ये आप देख सकते हैं बिल्कुल उसी मकाम की तरफ ये तीर का निशान दिया हुआ है। एक बोर्ड लगा हुआ है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने। हम लोग उसी की तरफ जा रहे हैं। जैसे आपको बताया कि मैं एक तारीख़ी मकाम की तरफ जा रहा हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम उस तारीख़ी मकाम पे पहुँच चुके हैं। जी तो दोस्तों, मैं अभी चौकुंडी कब्रिस्तान जिसका नाम रूमी बार लिखा हुआ है, बोर्ड में भी मैंने आपको दिखाया है। तो ये नादरन बाईपास, कराची का जो नादरन बाईपास है उसके साथ ही कट्टू गोठ जिसके साथ ये कब्रिस्तान मौजूद है। ये चौकुंडी वो कब्रिस्तान है जो हमारे पाकिस्तान के मुख्तलिफ एरियाज में पाया जाता है। एक तो हमारे कायदाबाद कराची के इलाके में पाया जाता है, दूसरा है जो कब्रिस्तान है वो मेमन गोठ में पाया जाता है, और इससे सबसे बड़ा जो चौकुंडी कब्रिस्तान है वो मकली का कब्रिस्तान है। इस कब्रिस्तान को दिखाने का मकसद ये है कितना खूबसूरत कब्रिस्तान और उस ज़माने में कितनी खूबसूरत इसकी नक्शकारी की गई है। नीचे से एक कब्र बनी हुई है चौकुंडी, मतलब चार कोनों वाली कब्र, और ऊपर जो है ना आपको तीन कब्रें साफ ज़ाहिर नजर आ रही हैं कि ये तीन कब्रें मौजूद हैं। और इसमें एक डिज़ाइन भी दिया हुआ है कि ये मर्द की कब्र है या किसी औरत की कब्र है। तो हमें जो मालूम हुआ है या सर्च किया है, जो हम लोगों ने पढ़ा है, तो उसमें ये साफ ज़ाहिर नज़र आ रहा है ये किसी मर्दों की कब्रें हैं इस तरह, क्योंकि औरतों का जो बताया गया है कि उसमें जेवरात की डिज़ाइन वगैरह इस तरह बनी हुई है। तो इसमें जो ये गोल पग या इस तरह कोई सिस्टम बना हुआ है, तो इससे यानी मालूम हो सकता है कि ये किसी मर्दों की कब्रें हैं। जी तो दोस्तों, मैं चौकुंडी कब्रिस्तान की बात कर रहा था। तो ये जिस इलाके में मौजूद है ये कब्रिस्तान, तो इसको मैं इंशाअल्लाह ताला और भी कब्रें इसमें मौजूद हैं जिनकी डिज़ाइन वगैरह मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह खूबसूरत बना हुआ है। और कुछ ऐसी कब्रें हैं जिनकी खस्ता हाली है और इनकी देखभाल ना होने की वजह से यानी जो है ना वो काफ़ी जो है ना उनकी नक्शकारी जो है ना उजड़ चुकी है। वो भी मैं आपको निशानदेही करवाता हूँ। ये कब्रें हमारे सामने मौजूद हैं। जैसे आपको बताया चौकुंडी कब्रिस्तान है और इसकी नक्शकारी भी आप देख सकते हैं कि किस तरह खूबसूरत बनाया है उस ज़माने में।
और ऊपर इसके जो है ना, मैं आपको दिखा सकता हूँ कि चार कब्रें बनी हुई हैं, जो बिल्कुल गिनती में आ रही हैं कि इससे मालूम हो सकता है कि ये चार यानी जो है ना कब्रें हैं, ये हमारे को बिल्कुल साफ ज़ाहिर नज़र आ रही हैं जो चार कब्रें हैं। आप देख सकते हैं कि वहाँ मैंने जो आपको कब्र दिखाई वो बड़ी खूबसूरत और किस तरह उसके ऊपर नक्शकारी की गई थी और इस इस कब्र के ऊपर भी ऐसी नक्शकारी मौजूद थी, लेकिन अभी इसकी खस्ता हाल ये हमें बता रही है कि इसकी नक्शकारी जो थी वो बिल्कुल उतर चुकी है और ये बिल्कुल साफ पत्थर नज़र आ रहे हैं और ये आप देख सकते हैं। लेकिन इतना खूबसूरत उस ज़माने में जो यानी जदीद दौर नहीं था और ये कमो बेश यहाँ तक मैंने पढ़ा है कि ये जो मुग़लों का दौर था या इससे भी आगे वाले दौर की ये कब्रें हैं। मैंने किसी मौके से सुना है कि ये किसी ज़माने की कब्रें हैं और मोहम्मद बिन कासिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जब इधर काफ़िले आए थे तो ये हो सकता है कि उन्हीं में से कोई कब्रें हों। ये वल्लाह आलम, ये आदमी पूरा कंफर्म नहीं कह सकता है कि उनकी कब्रें हैं कि इनके सहाबा की या किसी औलिया अल्लाह की, लेकिन ये बहुत तारीखी कब्रें और बहुत ही पुराने ज़माने की कब्रें हैं। जी तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको इस कब्रिस्तान की पूरी विज़िट करवाई, कब्रें भी दिखाई कि कितनी कितनी कब्रें चौकुंडी कब्रिस्तान में जो एक कब्र में कितनी कब्रें मौजूद हैं और इनकी खस्ता हाली में मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि इनके ऊपर तवज्जो की ज़रूरत है और इन मकामात को बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर जो सियाहत करने वाले लोग आएंगे तो ज़ाहिर सी बात है आमदनी होगी। ये कहना चाहता हूँ कि कुछ तवज्जो की ज़रूरत है इस कब्रिस्तान में। ये तारीख़ी जो मकाम है, हमारे तारीख़ी असासे हैं, ये आप देख सकते हैं कि ये किस तरह जो है ना खस्ता हाली का शिकार है। कुछ दिन पहले मैंने एक वीलॉग बनाया है मंसूरा के नाम से, वो भी मेरे चैनल पे मौजूद है, जिसमें मैंने पूरी दिखाने की कोशिश की है। तो उसमें भी मैंने निशानदेही की है कि हमारे तारीख़ी मकामात जो हैं सिंध के, वो काफ़ी जो है ना खस्ता हाली का शिकार हैं। एक और तारीख़ी मकाम है मोहनजोदड़ो, जो काफ़ी मशहूर है, उसकी तारीख़ में बड़ी हैसियत है, वो भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, वो उसकी भी वीडियोस जो है ना मैंने अपलोड की हुई है। तो मेरे दोस्तों, मेरा दिखाने का मकसद ये है कि अभी उस पे मोहनजोदड़ो पे जो है गवर्नमेंट की काफ़ी माशाल्लाह तवज्जो है, तो उस पे जो सियाहत सियाहत करने वाले दोस्त आते हैं उनको काफ़ी जो है ऐसी सहूलियात मिलती हैं और बिल्कुल वहाँ पे काम हो रहा है। इस जगह की निशानदेही करने से हमारा ये सिर्फ मकसद है कि इसके ऊपर भी तवज्जो दी जाए ताकि ये हमारा तारीखी मकाम महफूज हो सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आपका और हमारा अल्लाह तबारक व तआला हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।